आपका स्वागत है आज हम आपके साथ सेर करने जा रहे हैं नई रेसिपी पोहा पकोरा यह पोहा से बनता है बहुत ही जल्द और बहुत ही कम समय में बनता है और बहुत ही टेश्टी बनता है इसमें हमें जादा चीज की जरूरत नहीं परती है यह पकोरा बाहर से बहुत ही क्रिस्पी और अंद से बहुत ही सौट होता है और खाने में बहुत ही टेश्टी लगता है तो चलिए सुरू करते हैं हमने एक बरतन में डेट सो ग्राम तक पोहा लिया है दो से तीन वार इसे हम वस्ट कर लेंगे ताकि इसमें जो कच्रा हो वह निकल जाए अब यह धोके हो गया है इसमें हमें पानी बिल्कुल नहीं छोड़ना है और इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए ढखके रख देंगे देखिए 15 से 20 मिनट बाद या कितना सौट हो गया है इसे हम हाज से छूर रहे हैं फिर भी यहाँ पोहा सब दब रहा है इसे अच्छे से हम इसमेंस कर लेंगे अब हमारा पोहा देखिए अच्छे से समेंस हो गया है अब हम इसमें थोरा मसाला डाल दे हमने हरी मिर्च 2-3 कटा हुआ और अद्रक कद्दू कस किया हुआ और हरा धनिया और आलू को भी हमने कद्दू कस कर लिया था यहां आलू 4-5 आलू को हमने कद्दू कस करके रख लिया था और इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, गरम मसाला और जीरा एक चम्मच और स्वादन स्वार नमक यह सब डालके हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे आप आलू को फोर के डालेंगे तो वह कहीं कहीं गुटली सा रह जाता है इसके लिए हमने कदू कस करके इसमें डाला है यह देखे कितना अच्छा लग रहा है अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें बैल को आल पे सलेक्ट करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे और आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक करें अब देखिए हमारा यह पोहा पकोरा बनने को तयार है यह अच्छे से आलू इसमें मिल चुका है अब आप इसे चाहे पेरा के आकार में बनाए हम इसे बॉल के आकार में बना रहे हैं तो देखिए हाथ में हमने थोड़ा सा ओल लगा लिया था और इसे हम अच्छे से गोल गुल-गुल-गुल कर लेंगे बहुत ही आसान है यह बनाना हम एक-एक करके सारे बॉल्स तयार कर लेंगे अब हमने एक-एक करके सारे बॉल्स तयार कर लिये हैं अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में अब हमने एक करहाई लिया था उसमें हमने ओयल रख दिया था गरम होने के लिए वह ओयल खूब ही गरम है उसमें हम एक एक करके सब पकोरा डाल देंगे और इसे हमें नीचे गोल्डन ब्राउंड होने तक सेकना है अब यह देखिए नीचे से गोल्डन ब्राउंड सा होने लगा है इसे अब हम पलट देंगे और यह यकीन मानिया यह बहुत ही क्रिस्पी बनता है और इसमें हमने कुछ ज़्यादा सामान नहीं डाला है, सिर्फ आलू और पोहा से हमने बनाया है अब देखिये यह दोनों साइट से गोल्डन ब्रांड सा हो गया है अब इसे हम एक प्लेट में अच्छे से निकाल लेंगे और जो हमारे बाकी के पकोरे बचे थे उसे भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेंगे यह तिखी और मीठी चटनी दोनों के साथ बहुत यह अच्छा लगता है खाने में बच्चों को तो मीठी चटनी पसंद आती है हर वीडियो में हम आपके साथ तिखी चटनी की रेसिपी सेयर करते हैं इसमें हमने नहीं बताया है हमारा यह पोह पकोरा सब करने के लिए तैयार है यह पकोरा देखिए कितना प्यारा लग रहा है और यह खाने में भी बहुत टेश्टी लगता है आपको हमारी यह रेसिपी कैसी लगी आप हमें कॉमेंट वाक्स में कॉमेंट करके जरूर बताए अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सस्क्राइब करें बेल को आल पे सलेक्ट करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और अपने अधिक से अधिक मित्रों के साथ सेयर करें और हमारा प्रिवियस वीडियो भी आप देख सकते हैं धन्यवाद